सो हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका प्यारी गेमर और आज किस वीडियों में आप सभी दस्वागत है तो गाइस आज हम अन्बॉक्सिंग करने वाले एक न्यू फोन रेड्मी 13C और यह फोन 9000 रुपे का है देखते हैं कि इस फोन में क्या अच्छे फीचर्स हैं क्या अच्छ और बॉक्स को उपन करते हैं 13C रेट कलर का बॉक्स है फोन सबसे पहले फोन को हम रखते हैं साइड में इन दा बॉक्स हमें देखने के लिए मिलता है यह सिम इंजक्टर टूल और यहाँ पर कुईक इस्टार्ट गाइड भी है और यह गाइड से आप अच्छा खासा है न काफी छोटा है हलका है तो ठीक है लेकिन पांच अबाइड की बैटरी है तो कोई दिकत नहीं है हमारे हाथ में आचुका है फोन बहुत ही ग्लॉसी लुक इसका है इस फोन का जो कलर है स्टार साइन ग्रीन है एंड काफी शानदार तो लग रहा है इस रैप से बाहर निकाल है 50 Megapixel का AI camera है जो कि आपको पता है बैक साइड से इस्टीकर हटाते है अच्छा नहीं लग रहा है ना में रेड में की ब्रैंडिंग है और compact फोन है ज्यादा बड़ा भी नहीं आ रहा है हाथ में पॉपर आ जा रहा है बिल्ड की बात करें तो बैक साइड में प्लास्टिक नहीं मिल जाएगा इस पिकर गैले हैं चारजिन पोर्ट है और एक microphone है फोन के राइट साइ Messed掉 री चलो इसका नीकालते हैं तो इसपन में डूवल सीम और एक अंगोकर में वंब्रप फोन करते हैं फ् widen कि मैं फोटिन जलते इस फोन को setup कर लिए हैं यहाँ पर फोन काफी श्मूज चल रहा है एंड कुछ जो प्री इंस्टॉल एप हैं एंड गेम से वो हैं काफी है मतलब उतने भी ज्यादा नहीं लेकिन हाँ ठीक है एंड इसमें MIUI वर्जन 14 एंड अभी अपडेट भी आ चुका है सो हम इसको अपडेट कर सकते हैं एंड इस फोन में Android वर्जन 13 का देखने के लिए मिल जाएगा जो की नॉर्मल है 13 का अच्छा रहता है एंड जो RAM है 4GB RAM है प्लस 2GB और एक्सपेंड कर सकते हैं मतलब 6GB की वर्चुल RAM Mediatek Helio Z85 का इस फोन में प्रोसेसर है Octa-Core Max 2.00GHz ठीक ठाग है मतलब कि इस फोन को रन करने के लिए अच्छा खासा प्रोसेसर है 128GB का अच्छा प्रोसेसर है एंड इस फोन में यहां पर 90Hz का रिफरेस्ट देखने के लिए मिल जाता है एंड काफी स्मूध रहता है 120Hz यहा जो कि 90Hz के रिफरेस रिट के साथ आता है 450 निट पीक ब्राइटनेस है अच्छा खासा यहां पर ब्राइटनेस भी देखने के लिए मिल जाता है एंड यूटूब में वीडियो रिजूलेशन की बात करें सो 4K का सपोर्ट है 60fps HDR का सपोर्ट नहीं है बट यहां पर 4K में 60fps अच्छा खास है यहां पर रिजूलेशन है एंड इत्ती कॉलिटी में अच्छा खासा हम वीडियो देख सकते हैं डिस्पले की कॉलिटी के बात करूं सो मीडियम कॉलिटी की है ना जादा सिचुरेट है 9000 के बजट में अच्छा खासा आपको डिस्पले देखने के लिए मिल जाता है एंड उपर के साइड में उपर में वाटर ड्रॉप नौच है जो की हां टेक ठाक है एंड जो बैजल्स हैं काफी बड़े हैं एंड चीन है वो भी बड़ा है लेकिन फोन की जो इस्क्रीन है इस फोन को आप 9000 के अंदर के नजरों से देखो कि यह फोन किता अच्छा है आपर कॉलेटी आपको प्रोवाइट कर रहा है ठीक है 90 हर्ट का रिफ्रेश रेट देखे भी और अच्छी डिस्पले देखे भी इसके बाद नहीं पर इस्पीकर इसमें सिंगल स्पीकर है लेक काफी लाउड रहते हैं लेकिन यह उतना लाउड नहीं है बट हाँ यहां पर बेसिक से है उसके बाद अब बात करते हैं कैमरा की क्योंकि इस फोन में आपको अच्छा कासा कैमरा देखने के लिए मिल जाएगा 50 मेगा पिक्षल का एंड 2 मेगा पिक्षल का बैक साइड में फोटोस निकल के आती है सबसे पहले बार यहां पर पोटेट की अब पोटेट में जो सैल्फी ली हो मैंने उसको देख लो जो सैल्फी है न पोटेट की काफी ज़्यादा सांधार आई है एंड 2 पक फोटेट के फोटेस में एक साउप्र का जाएचे ये photo के तो क्या है कैने मैंने शूट ही बहुत अच्छा किया है यहांपर decent सी photo है ना जादा high quality की है ना जादा low category की है वीडियो रेजोलिशन यहांपर देख सकतों बैक साइड में 720p में 30 fps एंड 1080p में 30 fps का support है एंड फ्रेंट साइड में देख सकतों फ्रेंट साइड में भी वैसे ही है 1080p में 30 fps एंड 720p में 30 fps अब बारी आती ही gaming की जो बहुत सारे बंदे वेट कर रहे हैं कि इस फोन में कैसी gaming होगी तो सबसे पहले में graphic से set करता हूं max में high pace में high race में set on and filter को ओशन में उसके बाद यहां पर इसमें जो touch sampling rate है ना वह 180 का है मतलब 180 का सो वो जो touch response है ना थोड़ा लेट होगा जिसके आपको headshot मारने में drag headshot मारने में one tap headshot मारने में थोड़ा प्रॉब्लम आएगा क्योंकि यह उतना अच्छा फोन नहीं है gaming के लिए यहां पर आप normal gaming कर सकते हो एंड ऐसानी की बहुत अच्छी sensitivity भी है sensitivity भी थोड़ी कम है यहां पर मैं जो one tap headshot मारता हूं या drag headshot मारता हूं और लग जाते हैं तो smooth high FPS को on कर लेना है एंड उसके बाद वो जो gaming का experience आएगा आपको समझ में नहीं आएगा लेकिन मैं जो experience कर रहा हूं उसके आप से आपको बता रहा हूं कि यहां पर smooth high FPS में आप gaming करेंगे इस phone में तो काफी हैं तर अच्छी gaming कर सकते हैं नौर्मल गेमिंग ठीक है मतलब भी बहुत बैस्ट नहीं नौर्मल गेमिंग कर सकते हैं जो कि मैं अच्छा आपकर कर रहा हूं तो अब बार याथी है पब्जी की 3 पार तो 2GB RAM 1GB RAM वाले फोन में भी चल जाएगा लेकिन पब्जी देखते हैं किस प्रकार की शैटिंग से ही सो देखते हैं पब जी में पर पर इसमूद एसमोद में अल्टर एंड बैलेंस में बैलेंस में अल्टरा है एंडेंड है एडेंडश्टि में हाई है मतलब की मीडियम नहीं क्लो शैटिंग कि आपर अप ग्र शक्तर ओ ठीके है लो ग्राफिक्स में सबसे पहले एंड अल्टरा में किया तो इस सेटिंग में करने के बाद थोड़ा बहुत मुझे अच्छा खासा है यहां पर दिखा और अच्छा खासा है यहां पर तैच रिस्पॉंस भी हो रहा था और बंदे को में इसली मार भी पा रहा था मतलब कि यहां पर आप स्मूद में अच्छी इस फोन की जबकि है कुछ नहीं तो गाइज तो लो सेटिंग में आप मेडियम गेमिंग कर सकतो ठेक फोन लगा मुझे यहां पर दस हजार के अंदर में नो हजार के अंदर में ठीक ठाक यहां पर फोन है यहां यहदि आपको वीडियो पसंद आती है तो यार प्लीज को अलकुल पर शट कर डालें ऐसी एंबॉक्सिंग की वीडियो के लिए एंड बहुत सारे गेमिंग एजिर्स के लिए एक से सब्सक्राइब मिलते हैं नेक्स वीडियो में इंट्रेस्टिंग वीडियो आज के लिए बस इतने ही बाई बाई